हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम मल्टीपल कंपनियों को कवर करने वाले हैं, उनसे रिलेटेड क्या अपडेट आ रहा है, क्या है टेक्निकल एनालिसिस, वो सब चीज़ें हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। उससे पहले मार्केट का अपडेट देख लेते हैं। तो मार्केट दोस्तों माइनस ही गिरावट के साथ सत्रह हज़ार सात रुपये पर क्लोज हुआ है। मार्केट का प्रीवियस क्लोज था दोस्तों सत्रह हज़ार सोलह रुपये तीस पैसे, ओपन होता सत्रह हज़ार एक सौ दस रुपये, हाई लगाता एक सौ छिहत्तर रुपये और लो लगाता सोलह हज़ार नौ सौ बयालीस रुपये। देखिए तेजी गिरावट, फिर तेजी, फिर गिरावट और फिर तेजी। तो एक्सपेक्टेशन मार्केट में ये किया जा रहा है दोस्तों कि एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल के पास अभी मार्केट घूम रहा है जो कि सत्रह हज़ार का है। यहाँ पर काफ़ी वोलेटाइल मूवमेंट हमें दिखा रहा है मार्केट, ठीक है। मार्केट का डिसाइडेड नहीं हो रहा है कि मार्केट को सत्रह हज़ार के नीचे जाना है या सत्रह हज़ार के ऊपर जाना है। जब ये डिसाइड हो जाएगा, ठीक है, अगर मान लीजिए नीचे जाने का डिसाइड हुआ तो सोलह हज़ार तक जा सकता है, ऊपर जाने का तो फिक्स है कि अठारह हज़ार तक जा सकता है। तो ऐसा मूवमेंट भी हमें देखने को मिल सकता है। तो देखते हैं और क्या अपडेट आता है मार्केट से रिलेटेड, वो हम डेफिनेटली आपको प्रोवाइड करेंगे। तो इस वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए अब हम चलते हैं और एक एक करके उन सभी स्टॉक्स, उन कंपनीज को देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी ज़्यादा हमें अपडेट देखने को मिल रहा है IRCTC से रिलेटेड। ये दोस्तों केटरिंग से रिलेटेड काफ़ी बड़ा अपडेट है, क्योंकि दोस्तों जो IRCTC का सबसे बड़ा बिजनेस है वो ऑनलाइन टिकट बुकिंग का है। सेकंड जो है वो है कैटरिज्म का। अब आप लोगों को पता है कि अभी पूरे देश में दुर्गा पूजा यहाँ पर मनाया जा रहा है, काफ़ी धूमधाम से मनाया जाता है कोई कोई से राज्य में। इस चीज़ को दोस्तों काफ़ी बड़े फेस्टिवल के रूप में देखा जाता है हमारे देश में, ठीक है। तो वहाँ पर अगर मान लीजिए पैसेंजर अगर ट्रेवल कर रहे हैं, ठीक है, ट्रेन से, तो उनको भोजन की व्यवस्था किस प्रकार से रखनी है दोस्तों IRCTC के अंदर, ये आप देख सकते हैं कि मतलब एक अलग ही मेन्यू मिलेगा दोस्तों दुर्गा पूजा के हिसाब से, बिना लहसुन प्याज वाला भी मिल सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एकदम ये दिखा। तो ये हम क्यों दिखा रहे हैं आप लोगों को, ये दिखाने का क्या पर्पस है? ये दिखाने का ये पर्पस है दोस्तों कि IRCTC का एक मेन बिजनेस एक काफ़ी अलग तरीके से क्या कर रहा है दोस्तों, बिजनेस कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर मान लीजिए कोई व्यक्ति, अभी मान लीजिए अगर ये पूरी सुविधा उपलब्ध नहीं रहती, ठीक है, तो वो व्यक्ति पूरी तरीके से ट्रैवलिंग बाहर के भोजन से करता, ठीक है, या तो वो घर से लेकर आता मान लीजिए, या कहीं दोस्तों स्टेशन पे रुक कर लेता। तो इससे दोस्तों IRCTC को काफ़ी नुकसान होता। अब IRCTC से बुलाएगा तो काफ़ी फ़ायदा होगा उसको। अब एक जन तो कोई ट्रेवलिंग करता नहीं है, काफ़ी ज़्यादा पैसेंजर यहाँ पर डेली बेसिस पे ट्रे-, ट्रेवलर्स करते हैं। तो इस चीज़ का दोस्तों फ़ायदा उठाने के लिए ये चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है, ठीक है। इसको अगर हम आगे के नज़रिए से देखें, मतलब फ्यूचर के नज़रिए से देखें तो हमें बहुत फ़ायदा इसका मिलेगा IRCTC की फंडामेंटल को आगे बढ़ाने में, ठीक है। और उसके साथ ही अब IRCTC अपने बिजनेस को तो अलग लेवल पे ले जाना ही चाहती है, ठीक है। और आज का परफॉर्मेंस अगर देखें IRCTC का, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो IRCTC है वो 2% की तेज़ी के साथ छः सौ सतहत्तर रुपये नब्बे पैसे पर क्लोज हुआ। इसमें भी काफ़ी वॉलेटिलिटी हमें देखने को मिली मार्केट के अकॉर्डिंग। अगर इसका हम टेक्निकल एनालिसिस करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं IRCTC का जो स्टॉक था दोस्तों वो प्रीवियस में इस सपोर्ट लेवल से एक अच्छी खासी रिकवरी दिखाया था, यहाँ तक आ चुका था, ठीक है। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों फिर यहाँ से शुरुआत होती है काफ़ी गिरावट आने के बाद, तो स्टॉक फिर यहाँ पर करीबन छः सौ पच्चीस रुपये के, सॉरी पचहत्तर रुपये के आसपास सपोर्ट लेता है। सपोर्ट लेने के बाद फिर यहाँ पर रिजेक्शन लेता है, फिर गिरावट, फिर तेज़ी और फिर वहीं से गिरावट। मतलब दोस्तों एक ये छोटा एम पैटर्न हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट लेवल भी हमें देखने को मिल रहा है, मतलब आप मान के चल सकते हो कि 725 से 750 तक का जो लेवल है वो IRCTC के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वहाँ पर वो टिक नहीं पा रहा है, ठीक है। वहाँ से बार बार गिरावट आ रही है और एक कंसोलिडेटेड एरिया है। मतलब आप मान लीजिए कि 700 से 725, ठीक है, ये लेवल IRCTC के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए एक दिन का कैंडल है तो कितने ज़्यादा समय इसने उस चैनल के अंदर बिताया, ठीक है। वो चैनल मतलब जो 700 रुपये का लेवल है, जैसे ही ब्रेक हुआ स्टॉक में कंटिन्यूसली गिरावट देखने को मिली और 625 रुपये पे आकर थोड़ा सा होल्ड किया, ओ सॉरी 675 रुपये पे, जहाँ पर पहले भी वो होल्ड किया हुआ है। सेकेंड होल्ड पोजीशन जैसे आप यहाँ देखेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर भी करीबन 4-5 दिन टाइम बिताया, मतलब 650 रुपये के लेवल के पास यहाँ पर। तो कौन-कौन से पॉइंट इंपॉर्टेंट है, जैसे आप देख सकते हैं अभी जो सपोर्ट लेवल ब्रेक हुआ है 700 का, वो इंपॉर्टेंट रिजेक्शन पॉइंट बन चुका है, ठीक है। सेकंड रिजेक्शन पॉइंट है 725 का, तो इसको आर वन का नाम दीजिए, इसको are to का नाम दीजिए, ठीक है, इसको एस वन का नाम दीजिए और इसको एस टू का नाम दीजिए, ठीक है। Rejection one, rejection two, support one, support two. अभी वो सपोर्ट वन पे खड़ा हुआ है, सपोर्ट टू पे आता है, ठीक है। तो डिसाइडेड एरिया रहेगा कि IRCTC कहाँ पर जाएगा, या तो बड़ी गिरावट दिखाएगा या बड़ी तेजी दिखाएगा। तो 725, सात सौ प-, सात सौ, छः सौ पच्चीस और 650, ये चारों पॉइंट को नोट कर लीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कंपनी को देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्वेस्टिंग डॉट कॉम के साइट के ऊपर मैं आप लोगों को लाया हूँ और यहाँ पर एक बढ़िया से अपडेट आ रहा है, ठीक है। टाइम फ्रेम देखिए, ज़्यादा पुराना नहीं है, अभी 3 से 4 दिन पुराना ही है। आ, क्या बताया गया है कि पेप्सिको, पेप्सिको एक काफ़ी बड़ा ब्रांड है दोस्तों, ठीक है। वो क्या करने वाला है दोस्तों, 4 प्लांट यहाँ पर सेटअप करने वाला है। कहाँ पर? यूपी में, ठीक है। अब पेप्सिको को अपने देश में कौन चलाता है वो आप लोगों के दिमाग में आ गया होगा, नहीं आया होगा तो मैं आपको बताने वाला हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि करीबन इस प्लांट को लगाने में, ये चार प्लांट को लगाने में लगभग सैंतीस सौ चालीस करोड़ रुपए खर्च होंगे पेप्सिको के, ठीक है। नई जॉब भी क्रिएट होगी, लगभग पाँच हज़ार छः सौ पचास जॉब भी क्रिएट होगी। और ये जो चार प्लांट लगेंगे ये गोरखपुर, अमेठी, प्रयागराज और चित्रकूट, ये चार जगह में लगने वाले हैं। तो काफ़ी बढ़िया दोस्तों ये न्यूज़ हमें देखने को मिल रहा है पेप्सिको के तरफ से। अब पेप्सिको आपको पता है कि एक सॉफ्ट ड्रिंक बनाती है, ठीक है। यहाँ पर ड्रिंक के जो नाम है वो भी आप पढ़ सकते हैं, जिसे गर्मी में काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है, ठीक है, गर्मी सीजन में। तो ये बढ़िया न्यूज़ देखने को मिल रही है पेप्सिको के तरफ से। जब ये चार प्लांट लगा के देगा, ठीक है, अपना पैसा खर्च करके, और इस पेप्सिको को हमारे देश में कौन चलाता है, चलो वो दिखाता हूँ मैं आपको। वो चलाता है दोस्तों ये, जिसे हम VARUN beverages के नाम से जानते हैं, ठीक है। डीलरशिप, फ्रेंचाइजी या और भी तरीके से बिजनेस जो बांटते हैं, ठीक है, बड़ी-बड़ी कंपनियों के, वो यही बांटता है पूरे देश में, ठीक है। अब अगर आप देखेंगे तो स्टॉक का आज का जो ट्रेडिंग सेशन देखने को मिल रहा है साढ़े तीन परसेंट की गिरावट और स्टॉक एक हज़ार पचास रुपये पर क्लोज हुआ है, ठीक है। अब इसका टेक्निकल हम एनालिसिस करते हैं, क्या देखने को हमें मिल रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं VARUN BEVERAGES का चार्ट पैटर्न ओपन किया है। अब VARUN BEVERAGES, सॉरी, VARUN BEVERAGES का जो परफॉर्मेंस है वो देखिए। एक दिन का कैंडल चार्ट है। सबसे पहले हायर लेवल नोट कर लीजिए एक हज़ार पचास का, ठीक है। अब मिड का एक लेवल नोट कर लीजिए ग्यारह सौ रुपये का, जहाँ पर स्टॉक ने काफ़ी ज़्यादा समय बिताया, गिरावट मिली, ब्रेकआउट मिला, फिर गिरावट मिली, ठीक है। मतलब दोस्तों जो ग्यारह सौ रुपये के लेवल को होल्ड किया उसका पूरी तरीके से वो फ़ायदा नहीं उठा पाया, ठीक है। अब नेक्स्ट लेवल, नेक्स्ट लेवल एक हज़ार पचास रुपये का, जहाँ पर देखिए support support support, sorry rejection rejection, ये पूरा रिजेक्शन, देखिए कितना रिजेक्शन, ठीक है। अब यहाँ पर सपोर्ट बना था, सपोर्ट बना तो आज का जो कैंडल है वो नीचे आया था, एक हज़ार पचास के नीचे आया था, ठीक है, लेकिन वो थोड़ा सा, अ, बाइंग में कन्वर्ट होके उसके ऊपर क्लोज हुआ। अगर वो ये लेवल को तोड़ता है, ठीक है, ये वाले लेवल को जो सबसे इंपॉर्टेंट अभी देखने को मिल रहा है, अ, लगभग अगस्त सितंबर के बीच का, तो वो लगभग लगभग दोस्तों स्टॉक को एक हज़ार रुपये के लेवल पे लाके छोड़ेगा या नौ सौ पचास रुपये के लेवल पे लाके छोड़ेगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, ये पॉइंट को तो आपने नोट कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। इसको आप आर वन का नाम दे दीजिए, इसको are to का नाम दे दीजिए, इसको एस वन और इसको एस टू का नाम दे दीजिए। अभी क्या कर रहा है स्टॉक, अभी are to पर ट्रेडिंग कर रहा है। अगर यहाँ से बाउंस बैक आ जाता है तो आर वन को देखिएगा, ठीक है, कि आर वन का लेवल ब्रेक हो रहा है या नहीं, ठीक है। अगर are to का लेवल टूटता है यहाँ से तो देखिएगा कि एस वन का लेवल अचीव हो रहा है या नहीं, या अचीव हो रहा है तो दोस्तों यहाँ से बाउंस बैक आ रहा है या नहीं, या एस एस वन का लेवल टूटता है तो यहाँ तक आ रहा है या नहीं, या यहाँ से ऊपर जा रहा है। मतलब दोस्तों ऐसे जब लेवल में आप लोगों को नोट कराऊंगा ना तभी आप लोगों को काफ़ी नॉलेज बढ़ेगा, क्योंकि जब भी दो, तभी दोस्तों आप क्या करोगे, स्टॉक को अपन ट्रैक करेंगे। जब लेवल नोट कर लेंगे तो ट्रैक करेंगे, तो ट्रैक करने में काफ़ी फ़ायदा मिलेगा कि हाँ ये लेवल पे आया, आप देखते क्या होगा, ब्रेकआउट मिलेगा या फिर गिरावट आएगी। जैसे आप लोगों को पता ही नहीं चलता है कि यार स्टॉक में कब तेज़ी आ गई, कब गिरावट आ गई। अब देखिए कब गिरावट आ गई नहीं पता, कब तेज़ी आ गई नहीं पता। तो जब हम पॉइंट नोट कर लेंगे ना तो देखेंगे कि हाँ भैया ग्यारह सौ रुपये का लेवल आ गया है, अब या तो ब्रेकआउट मिलेगा या ब्रेकडाउन मिलेगा। तो ब्रेकआउट अगर मिल रहा है तो पता लग रहा है कि हाँ तेज़ी आ रही है, ब्रेकडाउन मिल रहा है तो हाँ पता लग रहा है कि दोस्तों गिरावट आ रही है। नेक्स्ट लेवल कौन सा है, नेक्स्ट सपोर्ट लेवल ये है, ठीक है। ऊपर का कौन सा है, ग्यारह सौ पचास का है। तो इसीलिए दोस्तों हम इस टाइप के वीडियो लाते हैं। हमें बाय सेल से कोई मतलब नहीं, आप कोई सा भी स्टॉक बाय करें, कोई सा भी स्टॉक सेल करें, हमें कोई मतलब नहीं। हमें खाली आप लोगों को नॉलेज देना है, खाली एजुकेशन देना है। जहाँ पर आप दोस्तों आप स्टॉक को ट्रैक करने बैठो, चार्ट ओपन करना सीखो। जब ये सब चीज़ें सीख गए ना तो आप किसी पे निर्भर नहीं रहोगे, आप अपना सिलेक्ट करोगे और अपना डिसीजन खुद लोगे, ठीक है। चलिए तो नो इसके पॉइंट नोट कर लीजिए जो भी बताया मैंने, IRCTC के भी नोट कर लिए। अब जो लास्ट कंपनी उसको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों जो हमारी नेक्स्ट कंपनी उसका नाम है जीपीटी इंफ्रा प्रोजेक्ट लिमिटेड, ठीक है। इस स्टॉक में आज गिरावट हमें देखने को मिल रही है लगभग पौने दो परसेंट के आसपास की, एक सौ पंद्रह रुपये बीस पैसे पे स्टॉक क्लोज हुआ है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी बड़ा एकदम से बाउंस बैक आया। ये बाउंस बैक क्यों आया दोस्तों? क्योंकि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की आज मीटिंग थी, वो चल रही थी। जैसे ही दोस्तों आउटकम निकल के आया, क्या बोनस से रिलेटेड, ठीक है, बोनस से रिलेटेड जो आउटकम निकल के आया वो बहुत शानदार देखने को मिला। कंपनी ने डिसाइड कर लिया कि एक शेयर पे एक शेयर हम आप लोगों को बोनस देंगे, मतलब जो उसके शेयर होल्डर है उसको बोनस मिलेगा। तो इसका जो भी रिकॉर्ड डेट आएगा हम आपको अपडेट करेंगे, ठीक है। आप जिस प्रकार से मैंने इससे पहले दो कंपनियों के बारे में आपको अपडेट किया, वैसा आप इस कंपनी के बारे में जानकारी लीजिए, ठीक है। इसका ओवरऑल का परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं, कंपनी मार्केट में काफ़ी पुरानी है, काफ़ी ऊपर तक जा चुकी है और काफ़ी नीचे तक भी आ चुकी है। तो ज़रूर आप जीपीटी इंफ्रा प्रोजेक्ट लिमिटेड के ऊपर भी फोकस रख सकते हैं। तो ये था आप लोगों के लिए एक धमाकेदार अपडेट। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेली बेसिस पर बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।